Hello viewers, welcome to tarot with Ishvari. आज का ये टॉपिक आपको तो पता चल ही चुका होगा थंबनेल देखकर। ये जो diwali है ये आपके लिए कैसे जाने वाली है, in detail super detail reading होने वाली है। जो लोग नए आए हुए हैं, thank you so much इस वीडियो पर क्लिक करने के लिए, और जल्दी से Subscribe भी कर लीजिए। और जो लोग वापस आए हुए हैं, thank you so much for your love. देखिए यहाँ पर आपको दो कार्ड्स नज़र आ रहे हैं। ये दो कार्ड्स में से आपको एक कार्ड को चूज़ करना है। सो, चलिए मैं आपको थोड़ा सा दिखा देती हूँ। ये कार्ड है the empress का, काली माँ का, और ये कार्ड है श्यामा काली माँ का, ब्लेसिंग्स ऑफ गुड हेल्थ। तो इन दोनों में से आपको एक पाइल को चूज़ करना है। मैंने पहले से ही कार्ड्स निकाल के रखे हुए हैं, यहाँ पर कार्ड्स हैं और हर एक डेक में से एक एक कार्ड बस आप ही के लिए है और सुपर डिटेल आपकी रीडिंग होने वाली है। तो इत्मीनान से टाइम निकाल कर ये पूरा वीडियो आपको देखना है। अगर आपको दोनों कार्ड रेजोनेट हो रहे हैं तो आप दोनों रीडिंग्स देख सकती हैं, देख सकते हैं। अगर आपको एक कार्ड हो रहा है तो पूरी तरीके से एक कार्ड आपको देखना ज़रूरी है। इस सुपर डिटेल्स में आपको कौन-कौन से डिटेल्स पता चलेगी। सबसे पहले तो ये diwali कैसे जाने वाली है, दूसरा आपके हेल्थ, रिलेशनशिप, करियर, फिनांसेस कैसे होने वाले हैं, आपकी diwali के बाद के फ्यूचर कैसा रहेगा, diwali में जो आप डिसीजंस ले रहे हो वो आपको कब मिलेगा, जो भी डिसीजंस लोगे उसका आउटपुट कब मिलेगा, कि इस diwali में कौन-कौन सी चीज़ें आपके ज़िंदगी से चली जा रही है। ओके, सो बहुत कुछ पता चलने वाला है, आपके लव वन के बारे में पता चलने वाला है, वो आपके बारे में क्या सोचते हैं, इस diwali के बारे में, आपके साथ diwali स्पेंड करने के बारे में क्या सोच रहे हैं और क्या करेंगे, ये भी आपको पता चलेगा। सो सुपर डिटेल रीडिंग के लिए तैयार हो जाइए। अब तक आपने पाइल चूज़ कर लिया होगा, तो चलिए एंटर करते हैं आपके रीडिंग में। उससे पहले एक छोटी सी नोट है जो नए आए हुए हैं उनके लिए। देखिए, आपकी जो एनर्जी होती है, फ्रिक्वेंसी होती है, वाइब्रेशंस होते हैं, वो इस वीडियो में जुड़ जाते हैं। साथ ही में आपकी जो सिचुएशन है, आपके पार्टनर की सिचुएशन है, उनकी वाइब्रेशंस इसमें जुड़ जाती है। तो आपको ना ये मैसेजेस जो है वो रेजोनेट होते हैं। अगर मैसेजेस रेजोनेट नहीं हो रहे हैं, इसका मतलब वो किसी और के लिए है। आप दूसरी पाइल्स देख लीजिए, आपको डिटेल्ड गाइडेंस मिल जाएगा। इसमें एंजल गाइडेंस भी है, सेल्फ गाइडेंस भी है। तो चलिए एंटर करते हैं आपकी रीडिंग में। हेलो व्यूअर्स, welcome. जिन लोगों ने भी द एम्प्रेस इसको चूज़ किया हुआ है, इस कार्ड को चूज़ किया हुआ है, सबसे पहले तो आपके जीवन में आपको अबंडेंस मिलने वाला है बहुत सारा। अब तक जितना भी नेगेटिव चीज़ें चल रही थी ना, वो सब हट के नई शुरुआत होने वाली है। सो वेरी वेरी कॉन्ग्रेचुलेशंस। तो चलिए देखते हैं tarot card के हिसाब से आपके जीवन में आपकी हेल्थ, रिलेशनशिप, करियर, फिनांसेस इस diwali कैसे रहने वाले हैं। सबसे पहला कार्ड हेल्थ का, देखिए हेल्थ में तो बहुत ज़्यादा अच्छा आया है, टेम्परेंस का कार्ड है, बैलेंस का कार्ड है और जो भी तय करोगे वो मिल जाएगा। बहुत ही समृद्धि पूर्वक और सही बात है ना, आप diwali को बहुत अत्तर लगाओगे, सुगंधित द्रव्य लगाओगे, नहाओगे अच्छे से सुगंधित पानी से, तो आपकी स्किन भी बहुत तेजोमय हो जाएगी। सो हेल्थ के लिए है, फिजिकल हेल्थ, मेंटल हेल्थ आपकी बहुत अच्छी होने वाली है, बैलेंस होने वाली है। जो भी एफर्ट्स आप लेंगे diwali में, डेफिनेटली आपको आगे चल के उसका प्रॉफिट मिलेगा ही मिलेगा। आपके रिश्तों के लिए है कि कुछ रिश्ते आपको जो बिछड़े हुए हैं वो वापस आपके ज़िंदगी में आने की कोशिश करेंगे, बट कभी कभार हो जाता है ना, हम इतना हर्ट हो चुके होते हैं कि हम उनको दूर रखना ही पसंद करते हैं। तो कुछ इस तरीके से आपके रिश्ते नज़र आ रहे हैं, बट आपको उस ऑफ़र को एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। जो भी आपके पास्ट लाइफ में हुआ है उसको मारो गोली, उसको गंगा माता के पास छोड़ दो और नई शुरुआत इनके साथ करो। देखिए राहु जब आता है ना तो राहु कन्फ्यूजन पैदा करता है, भ्रम पैदा करता है। इस वजह से रिश्तों को लेकर आपके दिलो दिमाग के ऊपर भ्रम ज़रूर मंडराएगा, तो आपको इस चीज़ का ध्यान देना है। आपके करियर के लिए है कि देखिए अपॉर्चुनिटी तो आपके पास आएगी ज़रूर। ऐसे लोगों से थोड़ा सा बच के रहिए जो लोग आपको दिखा रहे हैं कि वो आपके साथ है करियर को लेके, इन्वेस्टमेंट्स को लेके, पैसों के मामले में, लेकिन वो आपके साथ नहीं है, वो अपने फ़ायदे के लिए है। तो थोड़ा सा सतर्क रहे ऐसे लोगों से। आपको अपने करियर को लेके प्रोटेक्टेड रहना है। देखिए diwali बोनस तो मिलता है, लेकिन दोगुना काम भी करना पड़ता है। तो आ, करियर में मैं आपको यही सलाह दूंगी कि ब्राइट है करियर, बहुत अच्छा है, प्रोटेक्टेड रहिए, लोगों से बच के रहिए। फाइनेंसेस के लिए देखिए diwali है तो खर्चे तो होंगे। राहु दो बार आ चुका है आपके कार्ड में, तो इसका मतलब ये है कि पैसों को लेके दिक्कत हो सकती है, क्योंकि जो रिश्ते हैं आपके, उन रिश्तों के ऊपर इतना खर्चा हो सकता है कि आप अपने आप को गिल्ट फील कर सकते हो कि यार कितना पैसा खर्च हो गया, मैं पैसा क्यों नहीं खर्च कर पा रही हूँ या क्यों नहीं कर पा रहा हूँ। ये आपके दिलो दिमाग पर रहेगा। लेकिन देखिए जब हमारे पास पैसों की दिक्कत होती है तो हम हमारी ज़रूरतें कम कर सकते हैं, ठीक है। ये diwali आपको अपने जीवन में बैलेंस लाने के लिए आ रही है और वो ज़रूर बैलेंस करेगी आपके तीनों सेक्टर में। हेल्थ आपकी बहुत अच्छी है, उसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन रिलेशनशिप, करियर एंड फिनेंसेस, इसको इक्वल करने के लिए ये diwali आपके जीवन जीवन में आ रही है। तो चलिए अब हम आगे देखते हैं कि कौन सी चीज़ें ऐसी है जो आपके जीवन से निकल जा रही है इस diwali. तो सबसे पहले क्या जा रहा है? ओके, ये जो जकड़न होती है ना कि हम कुछ नहीं कर सकते हैं, हम क्या करें, हम तो देखिए फिर से राहु आ गया। सो, कहीं ना कहीं आपको ना जकड़न महसूस हो रही है, अलोननेस महसूस हो रहा है कि यार मैं क्या करूँ, मैं बंदिश में हूँ। ये बंदिशें सारे तोड़ने का वक्त आ चुका है। आपके अंदर बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है, बहुत ही ज़्यादा। देख रहे हो ना, इतना ज़्यादा पोटेंशियल होने के बावजूद छोटी छोटी चीज़ों को लेके आप त्रस्त हो। इनको मारो गोली और अच्छे से अपने फुल पोटेंशियल में आओ और ये चीज़ें आपके जीवन से चली जा रही है। ये जो अकेलापन है ये चली जा रहा है, तो आपको टेंशन लेने की, तो इस चीज़ को टेंशन लेने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। ये चली जा रही है आपके जीवन से। अब क्या आ रहा है देखते हैं। एस ऑफ कप का कार्ड है, good health, love, joy, beauty, new relationships, compassion and creativity. देख रहे हैं आप, आपके जीवन में आ रहा है। ऐसे ही आती है ना माँ लक्ष्मी, और यहाँ पे आपको दिखाई देगी माँ लक्ष्मी है। कितना सुंदर कार्ड है, बहुत ही बहुत ही खुशहाल कार्ड है। देखिए माँ लक्ष्मी खुद आ रही है आपके पास diwali में, तो टेंशन लेने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। ये चीज़ें आपके जीवन में आ रही है। अब चलिए देख लेते हैं जिनके रिश्ते हैं, जो रिलेशनशिप्स में हैं, उनको ये diwali कैसे जाने वाली है। वंडरफुल, द स्ट्रेंथ का कार्ड आ चुका है। कंट्रोल्ड लव रहेगा आपका, एक दूसरे के प्रति समर्पण रहेगा। थोड़ी सी भावनाएं आपकी बदल रही है। जो लोग कंट्रोल कर रहे थे अब वो सरेंडर के मूड में आ चुके हैं, और जो लोग सरेंडर कर रहे थे अब वो कंट्रोल के मूड में आ रहे हैं। तो आपका जो रिश्ता है वो बैलेंस होते हुए नज़र आ रहा है। ज़रूर ख्याल रखिए अपने पार्टनर का, उनको कुछ ना कुछ डेंटल इशू हो सकते हैं। देखिए, your dreams are different than my desire, let's figure it out together. क्या कह रहे हैं आपके पार्टनर आपको, देख रहा है ना, वो कह रहे हैं कि दोनों की भी अगर रास्ते अलग-अलग हैं तो कहीं पे तो वो मिलेंगे, वो कहाँ मिल रहे हैं वो ज़रूर हम ढूंढेंगे और उसके ऊपर काम करेंगे। तो ये बहुत अच्छा है diwali में आप दोनों एक, एक साथ आ रहे हो। तो दिख रहा है ना कि वो चाहते हैं कि आप दोनों साथ में रहें, साथ में आगे प्रोग्रेस करें। तो चलिए इस चीज़ के लिए कौन सा परफेक्ट टाइम है देख लेते हैं आपके लिए। The divine time, it not the right time yet. अभी diwali के अंदर ये समय नहीं है चीज़ों को सॉर्ट आउट करने का, तो उसको थोड़ा सा छोड़ दीजिए, डिले टाइम आया हुआ है। अब ये लॉन्ग टर्म में देख लेते हैं आपका लॉन्ग टर्म टर्म क्या है। Within nine months, within nine months आपके जो रिश्ते हैं, आप जो तय करोगे diwali में, diwali में आपको डिसीजन लेना है और diwali में ही आपको उसका रिजल्ट नहीं मिल रहा है, उसका रिजल्ट आपको नौ महीने बाद मिलने वाला है, विद इन नाइन मंथ्स, तो आठ महीने में मिलने वाला है। आपके जो लव वन है वो आपसे क्यों प्यार करते हैं और इस diwali आपसे क्या कहना चाहते हैं, चलिए देखते हैं। If I die tomorrow I will, I would know I found my soulmate in this life. कितना ब्यूटीफुल कार्ड है। वो जानते हैं कि आप उनके सोलमेट हो, वो आपसे बहुत प्यार करते हैं। अगर ये उनकी आखिरी diwali भी हो ना तो वो खुशी खुशी मरना पसंद करेंगे, क्योंकि आप उनके साथ इस जन्म में हो। कितना ब्यूटीफुल थॉट है। लेकिन आप दोनों के रिश्ते को और आप दोनों की उम्र को बहुत ज़्यादा ब्लेसिंग्स है और आप बहुत अच्छे तरीके से जीवन व्यतीत करें, ये दुआ है मेरी। चलिए अब देख लेते हैं कि एंजल का गाइडेंस आपके लिए क्या है इस diwali के लिए। If you believe, planning का भी कार्ड है ये, तो आपको अपने ऊपर भरोसा रखना है और चीज़ें करनी है। बहुत वंडरफुल कार्ड आया है guys. Let's see for your self guidance. Learn something new. इस diwali ने आपको कुछ ना कुछ नए सीखने की ज़रूरत है। वाह, कितने ब्यूटीफुल कार्ड्स आए हुए हैं गाइज आपके। Thank you so much video पूरा देखने के लिए। Do like, comment, share and subscribe. मैं मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में। Welcome. सो जिन भी लोगों ने श्यामा काली माँ इस कार्ड को चूज़ किया है, उनके पास जो ब्लेसिंग्स आ रही है वो गुड हेल्थ की आ रही है। वंडरफुल। चलिए अब देख लेते हैं tarot card के हिसाब से एंड अदर कार्ड्स के हिसाब से भी कि आपके जीवन में ये जो diwali है वो क्या बदलाव ला रही है, वो कैसे जाने वाली है आपकी health, relationship, career and finances. Let's see. Wow, देखिए आपके हेल्थ के लिए ये आया हुआ है ना कि बहुत सारे नॉलेज आप इकट्ठा करोगे और बहुत ही स्ट्रांगली आप अपने आप को तैयार करोगे, मेंटली भी और फिजिकली भी। अब तक आपने जो भी डिसीजंस लिए हैं ना, अगर उसको टालते आए हुए हैं तो इस diwali आप ज़रूर उसको कंप्लीट करोगे। आपके रिश्तों के लिए देखिए कितना ब्यूटीफुल कार्ड आया हुआ है। आप अपने फैमिली के साथ पूरी diwali एंजॉय करोगे। कुछ लोग गांव भी जा सकते हैं। सो वाह, वंडरफुल कार्ड। रिश्तों के लिए यूनिटी है, लव है, फ्रीडम है, जॉय है। क्या बात है। आपके करियर के लिए, वाह, करियर के लिए भी आया है। आप ना एक ओहदे पे पहुंचेंगे, आपके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ेगी। अगेन ट्रैवलिंग का कार्ड आया हुआ है, सो कहीं ना कहीं आपका ट्रैवल होने के चांसेस ज़्यादा है, करियर से रिलेटेड भी और diwali के लिए भी। सो आपकी छुट्टियां भी आपका कामकाज चालू रहेगा, ऐसी बात आ रही है और बहुत ही अच्छा है, पावरफुल कार्ड है। आपके फाइनेंसेस के लिए जस्टिस आया हुआ है, तो जो आप चाह रहे हो, आप चाह रहे हो कि मुझे बोनस मिले या मुझे तरक्की हो इस diwali से, सो डेफिनेटली ये diwali आपके जीवन में बैलेंस ला रही है, जस्टिस ला रही है, इमोशंस ज़्यादा मुझे दिखाई दे रहे हैं यहाँ पर, फ्रीडम भी है और साथ में नॉलेज गेनिंग भी है। सो बहुत ही अच्छा है। चलिए अब ये देख लेते हैं कि आपके जीवन में जो हर्डल्स है, कौन से थे और इस diwali वो कैसे जा रहे हैं। साथ ही में हम ये देखेंगे कि क्या आ रहा है। तो क्या जा रहा है सबसे पहले देख लेते हैं। स्ट्रेस आपके जीवन से जा रहा है। जो जो भी स्ट्रेस आपके जीवन में हो रहा था, आपको लग रहा था कि कोई आपको कंट्रोल कर रहा है, इमोशन कंट्रोल कर रहा है या चीज़ें कंट्रोल कर रही है, तो वो आपके जीवन से जा रही है इस diwali. इनर वॉइस, देखिए आपको अपने आप से जो बातचीत कर रहे हो ना, वो कहीं ना कहीं आपको ओवर थिंकिंग में डाल रहा है, तो वो चीज़ आपकी जा रही है और इनर वॉइस आपको सुनना चाहिए। आप कामकाज में इतना गुम हो जाइए ना कि आपको जो ओवर थिंकिंग वाली आवाज़ होती है ना वो ना सुनाई दे, शांति वाली आवाज़ सुनाई दे। ग्रेट। अब देखते हैं क्या है वो आ रहा है आपके जीवन में। एट ऑफ कप, डिसअपॉइंटमेंट है, मिस्ट्री है, विड्रॉल है, कुछ ना कुछ लोग ना ट्रैवल का कार्ड आया हुआ है ना, अपने चीज़ों को छोड़ के थोड़ा सा आगे बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं, अपने बेटरमेंट के लिए आगे बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। आपको लग रहा होगा कि मैं रास्ता भटक चुका हूँ, भटक चुकी हूँ, लेकिन नहीं, आप सही रास्ते पे हैं और आपको आगे बढ़ लगातार बढ़ते रहना चाहिए। ये टाइम ही है आपका एम फिक्स करने का, चीज़ों से भागने का नहीं है, एम फिक्स करके उस एम के लिए चलने का है। ओके, तो ये जो प्लानिंग है वो आपके जीवन में आ रही है। अब हम देखते हैं कि आपके जो द लव वन है, जो रिश्ते हैं, वो आपके कैसे रहेंगे आपके लव वन के साथ। देखिए टू ऑफ कप का कार्ड आया है, इमोशनल डिसीजन यूनियन। सो आप अगेन फैमिली का भी कार्ड आया था, तो आप अपने लव वन के साथ ये diwali स्पेंड करेंगे, बहुत ही हँसी हँसी खुशी स्पेंड करेंगे। सो, चलिए देखते हैं कि आपके जो पार्टनर है वो आपके बारे में क्या सोचते हैं। You hurt me every time for your false pride and ego. ये कहीं ना कहीं ख़त्म हो रहा है आपके जीवन से और आपका पार्टनर आप आकर आपको ये चीज़ बोलेंगे ज़रूर, और इस वजह से आप दोनों ना एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड करेंगे। बहुत अच्छी बात है ये। चलिए अब ये देख लेते हैं कि जो भी चीज़ आप diwali में तय करेंगे, जो डिसीजन लेंगे, वो डिसीजन, ये कितनी अच्छी बात है कि आप दोनों भी एक दूसरे के लिए बहुत ज़्यादा प्यार फील करते हैं और एक दूसरे के लिए समर्पित हैं। चलिए देखते हैं कि वो आपसे प्यार क्यों करते हैं। I love you because when I am with you I can be I can be myself. वो बस अपनी तरीके से रहते हैं, क्योंकि देखिए रोज़मर्रा की ज़िंदगी में ना हमारे अलग-अलग पहलू होते हैं, हम अलग-अलग लोगों से अलग-अलग तरीके से बातचीत करते हैं, उठना बैठना हमारा अलग तरीके से होता है, लेकिन जब वो आपके साथ होते हैं ना, वो अपने आप को संपूर्ण फील करते हैं और जो वो जैसे हैं वैसे ही उनको रहना पसंद है। वो मजाकिया है, जॉयफुल है, सो वैसे ही उनको आपके साथ रहना पसंद है, विच इज़ वेरी गुड। अब चलिए ये देख लेते हैं कि आपके इस diwali में जो भी आप डिसीजंस लेंगे, उन डिसीजन के ऊपर जो रिजल्ट है वो कब आपके जीवन में आएगा। सबसे पहला अगस्त में। सो नेक्स्ट अगस्त तक, ये बहुत ही लंबा पीरियड है, इसका मतलब आप कुछ बड़ा सोच रहे हैं, बड़ा करने की सोच रहे हैं, तो अगस्त तक आपके जीवन में वो चीज़ आपको मिल जाएगी जिस किसी भी चीज़ के ऊपर आप diwali में डिसीजन लेने वाले हैं। चलिए थोड़ा लॉन्ग टर्म देख लेते हैं। अच्छा, जो लॉन्ग टर्म है वो आ गया शॉर्ट टर्म के लिए, जो शॉर्ट टर्म है वो हो गया आ गया लॉन्ग टर्म के लिए। तो कमिंग वेडनेसडे जो है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होने वाला है। सो गाइज कंग्रेचुलेशंस। अब हम ये देखते हैं कि आपके जो एंजल्स हैं वो आपको क्या गाइडेंस दे रहे हैं इस diwali के लिए। तो एंजल्स का गाइडेंस है आपके लिए वेट। देखिए टाइम भी आया है ना, बड़ा टाइम है, तो आपको वेट करना ज़रूर है। और वेट मतलब क्या करना है, बस हाथ पे हाथ धरे बैठना नहीं है, प्लानिंग करनी है, क्योंकि आया था। आप ना एम के ऊपर फोकस करो, भटको मत इधर उधर। ओके, अब चलिए देख लेते हैं आपके लिए सेल्फ गाइडेंस क्या है। एक्सप्रेशंस। सो, अपने आप को ना थोड़ा सा, थोड़ा और ज़्यादा पैम्पर करो, सिक्योर फील करो, या आपके लिए ज़रूरत है और आपके अंदर ही एंजल्स है। सो, अपने इनर वॉइस को, जैसे आपके लिए आया भी था, इनर वॉइस को सुनिए, आप ज़रूर सुनिए। सो, चलिए ये थी आपकी रीडिंग और thank you so much यहाँ तक आपने वीडियो पूरा देखा। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए, Subscribe कर लीजिए और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना ये रीडिंग आपको कैसे लगी। सो, वीडियो के अंत में आपके लिए एक टिप है तो वो ज़रूर देख लीजिए। हेलो व्यूअर्स, यहाँ तक आप पहुँचे हैं इसका मतलब यही है कि डेफिनेटली आप लोगों ने सारे वीडियोस को देख लिया है। तो ये टिप इसलिए है कि इस diwali में आपके पास जो लक्ष्मी आएंगी, जो धन प्राप्ति होगी, उसको हमेशा के लिए बरकरार रखने के लिए आपको क्या करना चाहिए, ये एक छोटी सी टिप है। जैसे कि ये सेवन चक्रा ब्रेसलेट है, ये किस चीज़ को दर्शाता है, आपके हेल्थ को, आपके चक्रास को दर्शाता है। तो वैसे ही उस प्रकार से कुछ क्रिस्टल्स होते हैं जो आपके पास आने की वजह से वेल्थ भी आती है। तो वो क्रिस्टल्स कौन से हैं, चलिए देख लेते हैं। जिन भी लोगों ने the empress को चूज़ किया है उनके लिए है the pirate, और सिट्रीन जो है श्यामा काली माँ को चूज़ किया है उन लोगों के लिए। तो ये बेसिकली दोनों के दोनों क्रिस्टल्स जो है वो आपके जीवन में वेल्थ को अट्रैक्ट करते हैं। सो, इसके डिटेल्स जो है वो यहाँ है, वीडियो को पॉज करके आप पूरा पढ़ सकते हैं। और ज़रूर ये आपको अगर चाहिए होंगे तो कॉन्टैक्ट मी, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और इसको कैसे चार्ज करते हैं, क्या करते हैं, इसको कैसे पहनते हैं, सारे सवालों के जवाब एक नए वीडियो में आपको ज़रूर मिलेंगे। तो ये थी diwali की आपके लिए बोनस टिप कि आप अपने जीवन में कौन सा क्रिस्टल ला सकते हैं जिस वजह से आपकी वेल्थ में वृद्धि होगी।
ढेर सारी diwali की बधाइयाँ। इस diwali आपके जीवन में ढेर सारी खुशियाँ आए, संपत्ति आए, आपके रिलेशनशिप गहरे हो जाए, ये दुआ है मेरी और माँ लक्ष्मी की कृपा हमेशा आपके ऊपर बरकरार रहे। Thank you so much video यहाँ तक देखने के लिए। मैं मिलूंगी इश्वरी आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए दूसरे सारे वीडियोस आप देख लीजिए।
Welcome to tarot with Ishvari. ये जो संडे वर्कशॉप है, इस संडे वर्कशॉप में आप क्या जानकारी हासिल करेंगे? सबसे पहले tarot card है क्या, क्या tarot card फेक है या tarot card रियल है, इसके बारे में आप जानेंगे। दूसरा, tarot card की थोड़ी हिस्ट्री आप जानेंगे कि tarot card आया कहाँ से है और इसको हमें क्यों पढ़ना चाहिए, उसके बेनिफिट्स क्या है, इसके प्रॉफिट्स क्या है, ये आप जानेंगे। साथ ही में tarot card के अंदर कितने कार्ड्स होते हैं, उन कार्ड को क्या कहा जाता है, उनके अंदर कितने विभाजन होते हैं, ये भी आप जानेंगे। इस संडे वर्कशॉप में आप एक स्प्रेड जानेंगे। वैसे तो बहुत सारे स्प्रेड होते हैं, लेकिन आप एक जानेंगे और उसकी रीडिंग कैसे की जाती है वो भी जानेंगे। कुछ कीवर्ड्स आप जो है वो जानेंगे, जिस वजह से कोई भी अगर tarot card के बारे में बातचीत कर रहा हो तो आपके पास उतना तो नॉलेज हो कि आप उस कन्वर्सेशन में एंटर कर पाओ। तो देर किस बात की, चलिए जान लेते हैं tarot card है क्या। जल्दी से अपनी सीट बुक कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है और मैं मिलूंगी आपसे संडे वर्कशॉप में।